Hey everyone, good morning. So आज मैं थोड़ा सा जल्दी उठ गया और जैसे ही उठ के मैं देखा तो JEE Mains का रिज़ल्ट आ चुका है, जिस टाइम का हम सभी को काफ़ी टाइम से इंतज़ार था, क्योंकि अभी class twelfth board exams complete हुआ है। जनवरी एग्ज़ाम से ज़्यादा जो अभी अप्रैल का एग्ज़ाम होता है, काफ़ी स्टूडेंट्स का फोकस इस एग्ज़ाम में होता है, बिकॉज जनवरी में एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद immediately you can not take any action. But अभी मार्च में आप लोग बोर्ड एग्ज़ाम्स दिए हो, अप्रैल में आपका JEE Mains होता है और ये ख़त्म होके जब रिज़ल्ट आता है, इस रिज़ल्ट के बेसिस पे आप बहुत सारे कॉलेजेस वगैरह चूज़ करना स्टार्ट करोगे और एडमिशन के लिए अप्लाई करोगे। सो, इसीलिए मैं आपको बताऊंगा कि यार कहाँ से कैसे चेक कर सकते हैं, और वीडियो के एंड में मैं बात करूंगा कॉलेज के बारे में कि एडमिशन कैसे लेना है, क्या करना है, बहुत सारी चीज़ें मैं बात करूंगा। So let's go to the screen. और स्क्रीन में आप देख सकते हो यार पूरा ही डिस्प्ले मैंने शो कर लिया। अगर मैं इसको फुल स्क्रीन कर दूं तो JEE Main result 2022 Session 2 अगर आप टाइप करोगे गूगल पे, अभी मैंने टाइप कर रहा था, ये 13 मिनट से को दिखा रहा है। Let me just refresh it और ये चला गया न्यूज़ अभी। So this is the link, इस लिंक के ज़रिए से आप ओपन कर सकते हो JEE Mains का आपका रिजल्ट। और um, कैसे करना है यार, ये लिंक को ओपन करोगे तो this will open, और यहाँ पे पब्लिश्ड 28 अप्रैल, आज का अगर डेट आप देखोगे तो ट्वेंटी नाइन हो चुका है, राइट, है ना। तो पब्लिश डेट ऐसा दिखा रहा है अभी, बट अभी अभी रिजल्ट आया है। अभी यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो three minutes ago direct link, सब न्यूज़ आर्टिकल वगैरह में भी आ रहा है कि आज ही रिजल्ट आया है। और यहाँ पे भी बोला जा रहा है, जो मैं पिछले पेज में दिखा रहा था, रिफ्रेश हो गया अभी, जहाँ पे दिखा रहा था early half, first half of twenty twenty ninth of April. तो यस, रिजल्ट आ चुका है यहाँ पे, session one recorded, all time high attendance. चलो अटेंडेंस की बात बाद में करते हैं। तीन लिंक्स यहाँ पे दिए गए हैं, इन तीनों लिंक के ज़रिए से आप रिजल्ट चेक कर सकते हो। लिंक वन पे क्लिक करते हो, पूछेगा कि आपको एक एक्सटर्नल वेबसाइट पे भेजा जाएगा। What is the website URL, अगर आप चेक करोगे N T A results dot N I C dot in, that is the result. क्या करना है आपको रिजल्ट चेक करने के लिए, एप्लीकेशन नंबर एंटर करना है, date of birth, security pin, मतलब ये इमेज में जो लिखा है उसी को आपको एंटर करना है। That's all, submit कर दो, रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। आपको दिखाई देगा परसेंटाइल, कितना परसेंटाइल आप सिक्योर किए हो। अब मैं बताना चाहूँगा इस परसेंटाइल के बेसिस पे आप लोग कैसे College Admission के बारे में सोच सकते हो। So let me come to this main screen. So मैं बात कर रहा था कि College Admission के बारे में। अभी परसेंटाइल आ गया है तो यहाँ पर आपको रैंक मिल जाएगा। How you can calculate rank, बहुत सारे rank calculator, rank predictor websites होते हैं। रिजल्ट में रैंक दिखाता है नहीं दिखाता है पता नहीं, मेरे टाइम पे दिखाता क्योंकि उस टाइम पे परसेंटाइल का सिस्टम नहीं था। बट अभी किसी का रिजल्ट देख लूँगा मैं, सैम्पल देख रहा था गूगल पे, वहाँ पे रैंक शो नहीं कर रहा, परसेंटाइल शो कर रहा है। तो परसेंटाइल के बेसिस पे बहुत सारे रैंक प्रेडिक्टर्स वेबसाइट होते हैं। जैसे आप सिंपल जाना, गूगल पे ही मैं जाता हूँ, यहाँ पे सर्च करना आप JEE Main rank predictor, 2023। तो बहुत सारे ऐसे वेबसाइट मिल जाएंगे, कोई पर्टिकुलर वेबसाइट मैं नहीं बता रहा हूँ, बस ऐसे ही आप मार्क सिक्योर जो परसेंटाइल स्कोर है आप एंटर करोगे आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे और एक रैंक लिस्ट 2023 भी आता है, तो किसका क्या रैंक है टॉप हंड्रेड का, ये जेई सेशन वन का था शायद, टू का तो अभी आने में टाइम लगेगा। ये देखो 29 अप्रैल लिखा गया है। सो रैंक वगैरह आप चेक कर सकते हो स्कोर के बेसिस पे। सो um, उस रैंक के बेसिस पे आपका क्या हो जाएगा। अच्छा मैं सॉरी स्क्रीन शेयर नहीं किया था, let me share it once again. आपको मैं दिखा रहा था अबाउट द Rank Predictor. आप Rank Predictor पे क्लिक करके जाओगे, कोई भी Rank Predictor, मैं कोई पर्टिकुलर वेबसाइट को नहीं बता रहा, anything you can click and open. और uh, वहाँ पे आप डाल के फॉर सपोज कोई लॉगिन ना मांगे तो हम चेक करते हैं कि क्या Rank Predictor कैसे काम करता है। Let me open one और टू इन डिफरेंट, यस यहाँ पे दिखा रहा है सेशन पेपर वन का ना। Okay, enter your score out of 300, how much score या परसेंटाइल एंटर करना है आपको, परसेंटाइल एंटर करना है, एप्लीकेशन नंबर ऑप्शनल है, डेट ऑफ बर्थ ऑप्शनल है, प्रेडिक्ट माई रैंक। तो सपोज मैं यहाँ पे परसेंटाइल करके ओवरऑल परसेंटाइल 90 लिखता हूँ, प्रेडिक्ट माई रैंक। ओके, तो प्रेडिक्ट माई रैंक करने से क्या आता है, हम नॉर्मल आइडिया लेने के लिए सर्च करें, 90.3 हो सकता है, 89.2 हो सकता है, 60 हो सकता है, 70 हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अभी काम कर रहे नहीं कर रहे, बहुत हैवी लोड होगा, है ना, ऑब्वियस सी बात है। अगर 250 में लिखता हूँ एप्लीकेशन नंबर, यार ये कंपलसरी कर दिया, अभी मेरे पास कोई एप्लीकेशन नंबर डेट ऑफ बर्थ नहीं है क्योंकि फिर डेटा उनके पास रह जाएगा। परसेंटाइल की बात करते हैं यार, अभी परसेंटाइल कितना है, मैंने 90 बोल रखा था। एंटर योर स्कोर 250, 250 में तो आएगा नहीं ना, 280 मान लो, प्रेडिक्ट नाउ। अरे यार फिर लॉगिन, तो लॉगिन कर लेना आप लोग, मैं अभी अकाउंट क्रिएट नहीं कर रहा हूँ। So you can do that और प्रेडिक्ट कर सकते हो जितने भी मैंने वेबसाइट्स दिखाया यहाँ पे। और ये भी एक वेबसाइट ओपन हो रहा है। सो बेटर you log in, क्योंकि आपके पास डेटा रहेगा, उस डेटा के बेसिस पे आप लोग लॉग इन कर सकते हो और लॉग इन करके आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो, रैंक निकाल सकते हो। और जो उड़ीसा के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं rank opening rank closing rank का सीरीज़ बना रहा हूँ, जहाँ पे जो भी कॉलेज के बारे में सबसे ज़्यादा कमेंट्स आएंगे उसका opening rank closing rank for all the branches for all the categories. वहाँ पे एस सी एस टी हो सकता है, जनरल हो सकता है, ग्रीन कार्ड हो सकता है, आउट ऑफ द स्टेट हो सकता है, JEE Mains हो सकता है, ट्यूशन फी वेवर हो सकता है। Everything I am covering for all the branches, computer science, mechanical, civil engineering, electrical, electronics, जितने भी ब्रांच है, जो भी कॉलेज में जो जो ब्रांच है, सभी के रिलेटेड मैं वहाँ पे रिसर्च करके आपको बता रहा हूँ। कंपेयर भी कर लेता हूँ कौन सा ब्रांच वहाँ पे सबसे ज़्यादा डिमांड है, फिर नेक्स्ट कौन सा है, रैंक के बेसिस पे वी डू द कैलकुलेशन. अगर आपको देखना है तो आप चैनल पे जाके देख सकते हो और कमेंट भी कर सकते हो किस कॉलेज के बारे में चाहिए, आपका कितना परसेंटाइल आया वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना, ताकि मुझे भी खुशी होगी जान के कि यार हाउ मच यू सिक्योर्ड। और अभी एक लाइव करेंगे हम लोग अगर हो सके कुछ घंटों में या कुछ दिनों में, जहाँ पे आपके रैंक के बेसिस पे हम कॉलेज फाइंड आउट करेंगे कि कौन से कॉलेज का ओपनिंग रैंक, क्लोजिंग रैंक उसी के आसपास है। So it will be easier for us to figure it out कौन से कॉलेज में आप एडमिशन ले सकते हो और कौन सा ब्रांच आपको मिल सकता है। आई होप ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो भी कमेंट है दिमाग में चल रहा है ना उसको कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। मिल रहा हूँ अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Thank you so much.